दोस्तों आप लोग को Coursera के बारे में तो पता ही हो, Coursera एक e-learning platform है, जहाँ पे आप different skills से related courses कर सकते हो, आप data science, machine learning, deep learning, android development, data analytics, हर एक field में आप course वहाँ से कर सकते हो, आप जो बहुत अच्छे अच्छे specializations हैं, उनको कर सकते हो, आप programming languages से related particular courses भी कर सकते हो, और बहुत ही अच् लोगों ने Coursera को select भी किया होगा, एक programming language या फिर को एक skill को सीखने के लिए, लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को एक बहुत ही important information देने वाला हूँ, आज की इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा, कैसे आप Coursera को बिल्कुल free में use कर सकते हो, आपने अच्छे अच्छे जो trending topics हैं, जैसे data science, machine learning, deep learning, artificial intelligence, इनसे related भी courses आप बिल्कुल free में Coursera से कर सकोगे, दोस्तों मेरा नाम कैस है, मैं एक software engineer हूँ, और मैं students की help करने के लिए videos बनाता हूँ, तो अगर आप एक student हो, तो इस channel को जरूर से subscribe कर लेना, और दोस्तों एक छोटी से request है, प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, और हमें कमेंट करके बताना, आप लोग को एक वीडियो कैसी लगी, दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले, आप लोग को मैं बहुत ही important information देना चाहता हूँ, अभी appraisal मन चल रहा है, सभी लोग excited होंगे, लेकिन इस time पे केवल salary high के expectations तो होती नहीं है, है ना, हम पूरी साल महनत करते हैं, ताकि हमें promotions मिल सकें, हमें कुछ higher responsibilities मिल सकें, ताकि हमें ऐसा लगे कि हम अपने career में grow कर रहे हैं, वरना तो हमें ऐसा ही लगेगा कि हमें just pressures वाली feeling आती रहेंगी, है ना, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके पास enough experience है, लेकिन current job role में, current position में आपको वो value provide नहीं हो पा रही है, तो simple सी बात है, आप नए जगपे, नए roles के लिए apply करो न, और आज के time पे new jobs के लिए apply करना हारेक्ट के तुरू बहुत ही असान हो चुका है, यहाँ पे आप directly chat कर सकते हो, startups के co-founders के साथ, CXOs के स बिना किसी consultant के, और साथ में ही दोस्तों, यहाँ पे 1,20,000 से भी जादे startups hire कर रहे हैं, और आप लोग को जादे कुछ नहीं करना है, description में दिये गए link को follow करना है, application को install करना है, simple कुछ questions है, उनके answer देने हैं, और आपका profile तयार हो जाएगा, और application का जो algorithm है, वो आप लोग को recruiters से match करा देगा, और भाई अगर बात है प्रवेशी की, तो आपके बिना permission के आपका कोई भी details, recruiters को share नहीं किया जाएगा, तो यार देर किस बात की है, link दिया है मैंने description में, उसको follow करो, application को install करो, और नए opportunities को welcome करो, तो दोस्तों, आज की इस video को start करते हैं, और सबसे पहल कर सकते हो, कौन-कौन से topics हैं, जिन पर आपको courses करने चाहिए, और कौन-कौन से institutions हैं, जिनके courses आपको Coursera पे select करने चाहिए, उनके courses बहुत अच्छे होते हैं, इसके साथ साथ दोस्तों, आप लोग को इस video में, जो मैंने video के सुरू में भी बताया, आप लोग को एक बहुत ही अच्छी information बताऊंगा, जिसके through, आप Coursera के maximum courses, बिल्कुल असानी से, बिल्कुल free में कर सकोगे, तो अब चलते हैं, हमारे laptop screen पे, जहां पे मैं आप लोग को दिखा सकूँ, कैसे आप Coursera के courses को असानी से पढ़ सकते हो, कौन से courses पढ़ने हैं, और कैसे free में आप लोग क courses पढ़ने हैं, तो दोस्तों जैसा कि आप लोग हमारे laptop screen पे देख सकते हो, मैंने Coursera का जो official web portal है, उसे open किया हुआ है, और यहां पे देख सकते हो, मेरा account पहले से है, तो मैंने simple login कर रखा है, अगर आपका Coursera पर account नहीं है, तो simple आपको क्या करना है, यहां पे अपने Google ID से यहां पे login कर सकते हो, यहां फिर कोई account create कर सकते हो, अपनी email ID से, यहां पे आप लोग देख सकते हो, बहुत सारे courses मिलते हैं, हर field से related, हर technology से related, और यहां पे दोस्तों बहुत ही अच्छी अच्छी जो universities हैं, जैसे Imperial College London, इसके साथ साथ देख सकते हो, University of Michigan, बहुत ही अच्छी अच्छी universities से भी courses मिलते हैं, सबसे पहले आप लोग को मैं बताना चाहूँगा deeplearning.ai के बारे में, Coursera पे एक ऐसा brand, एक ऐसा name जिनके courses बहुत ही अच्छे होते हैं दोस्तों, अगर आपको deep learning, machine learning, इसके साथ natural language processing, यानि artificial intelligence में आपको सीखना है courses, तो आप जरूर से deep learning के courses select कर simple आप लोग deep learning.ai पे आ सकते हो और देख सकते हो इनके different courses हैं, Coursera पे उनको आप लोग select कर सकते हो, बहुत सारे courses हैं, deep learning में specialization है, medicine specialization है, AI for medicine specialization, यहाँ पे GAN से related courses, machine learning, natural language processing, हर एक चीज़ से related इनके courses हैं, और courses बहुत ही अच्छे अच्छे instructors के दोरा पढ़ाया जाते हैं, इ यह courses no doubt बहुत अच्छे हैं, तो इनको आप लोग check कर सकते हो, इसके अलावा आप लोग IBM के भी courses देख सकते हो, IBM के भी courses no doubt बहुत अच्छे होते हैं, data science के specialization, इसके साथ साथ data analytics के specializations हैं, बहुत ही अच्छे हैं दोस्तों, जरूर से check करना आप लोग को, तो आप लोग को क् machine learning का course है, Stanford की तरफ से बहुत अच्छा course है, यहां पे जो instructor है, वो Andrew NG है, तो मेरे हिसाब से जो भी students machine learning field में आते हैं, इस course को जरूर से करते हैं, देख सकते हो, यहां पे एक लाग से भी जादे ratings हैं, और यहां पे देख सकते हो, बहुत ही जादे students ने इन course में enroll किया हुआ ह अब जो next course है दोस्तों, वो है applied data science for python, specialization है, बहुत अच्छा course है, अगर आप data science में interest रखते हो, तो इस course को भी आप लोग check कर सकते हो, इसको भी पढ़ सकते हो, एक और course है, data engineering का, IBM का course है, मैंने बताया, IBM के courses आपको check करने चाहिए, तो अगर आपका data engineering में interest है, तो data engineering का जो professional certificate है, IBM का, उसे check कर सकते हो, और data science में interest रखते हो, तो IBM का एक professional certificate है, data science का, उसे भी आप लोग check कर सकते हो, तो दोस्तों, ये सारे जो courses है, बहुत ही जादे important है, और इन courses को आपको जरूर से check करने चाहिए, अब मैं दोस्तों, आप लोग को बताने वाला हूँ, कैसे इन courses को आ free में access कर सकते हो, तो simple दोस्तों, आप लोग को करना क्या होता है, अगर कोई भी course आप पढ़ना चाहते हो, simple उसके web page को open करना होता है, जैसे IBM का data science professional certificate है, इसको मुझे पढ़ना है, तो simple में इसके web page को open करूँगा, और इसमें जो पहला course है, उसको select करूँगा, जैसे देख स होता है, यहाँ पे financial aid लिखा हुआ है की नहीं, अगर course में financial aid अबलेबल लिखा हुआ है, तो उस course को आप बिल्कुल free में access कर सकते हो, simple आपको financial aid अबलेबल पे click करना होता है, यहाँ पे आपको continue to the application पे click करना होता है, और उसके बाद दोस्तों उस application को fill करना होता है, उस application को आप फिल करते हो 15 डेस के अंदर में वो कोर्स आपको बिल्कुल फ्री में मिलता है आपको एक भी रुपए चार्ज नहीं होते हैं आपको एक भी रुपए देना नहीं होता है आपको certificate मिलता है कोर्स का कोर्स में जो assignments होते हैं जो theoretical lectures होते हैं जो practicals होते हैं सब चीज के access मिलते हैं आप लोग को बिल्कुल free में आपको बाद में भी future में कोई भी पैसा नहीं मांगा जाएगा तो अब आप problem हाती है कि इस application को fill कैसे करना है तो दोस्तों इसके लिए मैंने एक separate video बना रखी है application जो financial ad है Coursera का उसके application को कैसे fill करें ताकि आपका application approve हो जाए आपको 100% guarantee के साथ वो course free में मिल जाए तो उस video को भी आप लोग चेक कर सकते हो मैंने उसका link description में दिया हुआ है और इस video से related कोई भी doubt आता है कोई भी question है वो जरूर आप लोग मेरे से पूछो दोस्तों उस question का उस doubt का मैं solution fine करने की कोसिस करूँगा So thank you guys वीडियो को आखरी तक देखने के लिए अगर आप लोग इस approval season में salary hike से कुछ extra चाहते हो तो hack को download करना ना बोलो यहाँ पे 1,20,000 से भी जादे स्टार्टप्स हैं और आप स्टार्टप्स के co-founder और CEO से direct chat कर सकते हो बिना किसी consultant के So link description में है तो go try haric and career hike करके दो देखो